नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आज कुछ और प्रश्नों का अभ्यास करते हैं जो कि हमारे चैप्टर फाइव तत्वों के आवर्त वर्गीकरण से संबंधित हैं और पिछले कुछ वर्षों से बोर्ड परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं। वैसे ज्यादातर प्रश्न तो हमने पिछले वाले अभ्यास में, पिछले लेक्चर में कंप्लीट कर ही लिए थे, लेकिन कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न रह गए हैं जिन्हें हम आज पूरा कर लेते हैं। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, मेंडेलीफ की आवर्त सारणी की अद्वितीय उपयोगिता क्या है? चैप्टर पढ़ते हुए हम लोगों ने डिस्कस किया था कि मेंडेलीफ को आवर्त सारणी बनाने के लिए उनका योगदान बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है, है ना? या फिर यूँ कहें कि तत्वों को अव्यवस्थित से व्यवस्थित करने के क्रम की जो प्रमुखता दी जाती है, जो प्रमुख योगदान माना जाता है, वह मेंडेलीफ का ही माना जाता है। ठीक है, तो हम लोग मेंडेलीफ की आवर्त सारणी की कुछ उपयोगिताएँ या उपलब्धियाँ लिखेंगे। देखिए, पहली बात जो सबसे महत्वपूर्ण थी, इन्होंने अज्ञात तत्वों के लिए रिक्त स्थान छोड़ दिए थे। देखते हैं इस आवर्त सारणी में। देखिए, इस आवर्त सारणी में आपको बहुत सारे स्थान क्या मिलेंगे, रिक्त स्थान मिलेंगे। तो इन्होंने ये जो रिक्त स्थान छोड़ दिए थे, ये इसीलिए छोड़े थे कि यहाँ पर कुछ अन्य तत्व शामिल किए जा सके। ठीक है, दूसरी बात, इन्होंने कुछ अज्ञात तत्वों के अस्तित्व का अनुमान लगा लिया था, जैसे कि गैलियम। गैलियम बाद में हमें तत्व मिला है, उसके पहले इन्होंने क्या किया कि जो एल्यूमिनियम था, इनको ये पता था कि जो नया तत्व आने वाला है किसी रिक्त स्थान में, वह एल्यूमिनियम के साथ में गुणधर्म में समानता रखेगा। तो इन्होंने एक संस्कृत का शब्द एका लगा दिया और इसके पहले वाले तत्व को नाम दे दिया जिसकी इसके गुणधर्म के साथ में समानता हो सकती है। तो गैलियम के लिए इन्होंने एका एल्यूमिनियम, ऐसे ही जर्मेनियम के लिए इन्होंने एका सिलिकॉन आदि शब्दों का प्रयोग किया। और जब बाद में रिसर्च आगे बढ़ी, जब तत्वों की खोज हुई, उनके गुणधर्मों के बारे में पता लगाया जाने लगा ना, तो ये जो गैलियम था इसकी समानता सेम टू सेम एका एल्यूमिनियम जैसी मिली। तो इससे ये पता चला कि मेंडलीफ की जो आवर्त सारणी है वह काफी परिशुद्ध है। ठीक है, एक और इनका ये योगदान था आवर्त सारणी के लिए कि जब उत्कृष्ट गैसों की खोज हुई, इनकी खोज बहुत बाद में हुई क्योंकि ये बहुत ही कम अभिक्रियाशील होती हैं, तो बहुत बाद में इनके बारे में पता चला। जब इनके बारे में पता चला उत्कृष्ट गैसें जिनका संयोजकता कोश पूर्ण होता है, जैसे हीलियम, नियॉन, ऑर्गन इत्यादि, ठीक है, तो इनका पता चलने पर पुरानी व्यवस्था में कोई भी दिक्कत नहीं आई और इनको एक नए समूह में अलग से रख दिया गया। जैसे कि आप ये देख रहे हैं ना, एक अलग से समूह में हीलियम, नियॉन, ऑर्गन, क्रिप्टन ऐसे करके इन अक्रिय गैसों को रख दिया गया। तो इस प्रकार से मेंडलीफ का आवर्त सारणी में या तत्वों को व्यवस्थित करने में अतुलनीय योगदान रहा है। ठीक है, ये प्रश्न तीन नंबर में पूछा गया था, तो आप इसमें कुछ उपलब्धियां जो भी मेंडलीफ की आवर्त सारणी की थी वह लिख के आ सकते हो। नेक्स्ट प्रश्न है कि आधुनिक आवर्त सारणी तथा मेंडलीफ की आवर्त सारणी में तत्वों की व्यवस्था की तुलना कीजिए। ये भी तीन नंबर का ही प्रश्न है। तो देखिए, हमने एक तरफ लिख लिया मेंडलीफ की आवर्त सारणी, दूसरी तरफ लिख लिया आधुनिक आवर्त सारणी। इसमें जो पहला पॉइंट है इनके अंतर का वह है कि मेंडलीफ की आवर्त सारणी में तत्वों को परमाणु भारों के आरोही क्रम में या फिर बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित किया गया था, जबकि जो आधुनिक आवर्त सारणी है उसमें तत्वों को परमाणु क्रमांकों के आरोही क्रम में या बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित किया गया है। ये बात याद रखने लायक है कि आधुनिक आवर्त सारणी में ही तत्वों को उनके परमाणु क्रमांकों के बढ़ते क्रम में लिखा गया है, जबकि इससे पहले के जितने भी प्रयास थे, डोबेराइनर के त्रिक हों या फिर न्यूलैंड्स का अष्टक नियम हो या फिर मेंडलीफ की आवर्त सारणी हो, सभी में तत्वों को उनके परमाणु भारों के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया गया था। ठीक है, दूसरा पॉइंट है कि मेंडलीफ की आवर्त सारणी में आठ ऊर्ध्वाधर स्तंभ थे, जबकि जो आधुनिक आवर्त सारणी बनी उसमें 18 ऊर्ध्वाधर स्तंभ हैं। देख सकते हैं आप। देखिए मेंडलीफ की आवर्त सारणी में एक से लेके आठ तक समूह है, है ना, ऊर्ध्वाधर पंक्तियां हैं, ठीक है, जबकि आधुनिक आवर्त सारणी में एक से लेके 18 तक के समूह हैं या फिर वर्ग हैं। तो ये हो गया इनके अंतर का दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट है संक्रमण तत्वों को वर्ग आठ में एक साथ रख दिया था मेंडलीफ ने अपनी आवर्त सारणी में, जबकि आधुनिक आवर्त सारणी में संक्रमण तत्वों को दीर्घ आवर्तों के मध्य में स्थित किया गया है। इसको भी देखते हैं। देखिए मेंडलीफ की आवर्त सारणी में जो ये ट्रांजिशन सीरीज दिख रही है ना, यही है संक्रमण श्रेणी, ठीक है। और इन्होंने जो संक्रमण तत्व थे उनको एक ही लाइन पे या फिर एक ही समूह में रख दिया था, ठीक है, एक साथ रख दिया था मतलब। और जो आधुनिक आवर्त सारणी बनी उसमें यही तत्व देखिए कहाँ पर है, ये है दीर्घ आवर्तों के बीच में। देखिए दिख रहा है ना, क्या है ये, आयरन कोबाल्ट निकिल। देखिए आयरन कोबाल्ट निकिल। अच्छा एक चीज और, जो ये दो तत्वों वाला आवर्त है ना, पहला आवर्त, इसे बोलते हैं अति लघु आवर्त। जो ये आठ आठ तत्वों वाले आवर्त हैं इसे बोलते हैं लघु आवर्त, और जो 18 या 32 तत्वों वाले आवर्त हैं उन्हें बोलते हैं दीर्घ आवर्त। तो ये जो संक्रमण तत्व थे ये दीर्घ आवर्तों के मध्य में आधुनिक आवर्त सारणी में रखे गए हैं। तो इतना समझ गए आप लोग, आधुनिक आवर्त सारणी और मेंडलीफ की आवर्त सारणी में तत्वों की व्यवस्था की तुलना आप कुछ इस प्रकार से कर सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, ऑक्सीजन तथा सल्फर के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखिए तथा बताइए इनमें से कौन सा तत्व अधिक ऋण विद्युत होगा। सबसे पहले तो ये ऋण विद्युत का क्या मतलब है? ऋण विद्युत मतलब जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता रखते हैं, है ना, अर्थात अधातुएं, अधातुएं ही तो होती हैं विद्युत ऋणात्मक, है ना। तो हमें बताना है कि ऑक्सीजन और सल्फर में से किसमें ज्यादा अधात्विक गुण पाया जाता है। तो देखिए ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक होता है आठ और सल्फर का परमाणु क्रमांक होता है सोलह। ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाएगा दो कॉमा छह और सल्फर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाएगा दो, आठ और छह, ठीक है। अब हमने इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तो दोनों के ही लिख दिए, ठीक है। अब हमें बताना है इन दोनों में से किसमें विद्युत ऋणात्मकता अधिक होगी या अधात्विक गुण अधिक होगा। तो हम लोगों ने पढ़ा था कि आवर्त सारणी में समूह में ऊपर से नीचे की ओर जाने पर क्या होता है, अधात्विक गुण घटता है। इसका क्या मतलब है कि जो ऑक्सीजन है वह अधिक विद्युत ऋणात्मक होगा। तो आप लिख देंगे ऑक्सीजन अधिक ऋण विद्युत होगा। ठीक है, समझ गए आप लोग इतना। इनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने हैं केवल और केवल, और बताना है कि इन दोनों में से अधिक ऋण विद्युत कौन सा है, तो कौन सा है? ऑक्सीजन है। इस प्रकार से हम लोगों ने लगभग सारे ही क्वेश्चन इस चैप्टर के जितने इंपॉर्टेंट थे वो कर लिए। अब आप लोगों का काम है कि इनकी खूब सारी प्रैक्टिस करते रहिए, इन्हें समझते रहिए और इनका रिवीजन करते रहिए।